इस टुटोरियल में हम क्लास 9 की exercise 7.4 का question number 4 solve करेंगे which says A, B and C, D are respectively the smallest and longest sides of a quadrilateral A, B, C, D तो A, B, C, D मुझे quadrilateral दी गई है जिसमें ये बोला गया है कि A, B इसकी सबसे छोटी साइड है और C, D इसके सबसे बड़ी side है ठीक है ये side सारी side से बड़ी है ये side सभी side से छोटी है show that angle A is larger than angle C तो हमें ये प्रूव करना है कि ये जो angle A है ये angle C से बड़ा है and angle B is larger than angle D और angle B जो है वो angle D से बड़ा है ये हमें प्रूव करना है अब हमें given क्या है कि A, B सबसे चोटी साइड है C, D सबसे बड़ी साइड है अब हमें यह पता है कि हमें ये वाला concept यूज़ करना है कि एक triangle के अंदर बड़ी side के सामने बड़ा angle होता है और बड़े angle के सामने बड़ी side होती है ठीक है? यहाँ पर अब हमारे पास कोई triangle है नहीं तो हम triangle बनाएंगे तो triangle कैसे बनाएंगे we will draw diagonals तो हमें diagonal बनाने होगे तो सबसे पहले हम क्या करते हैं A और C को join करते हैं यह diagonal बनाते हैं यह diagonal बनाते हैं तो 2 triangles बनगी एक यह triangle बनगी एक यह triangle बनगी ठीक है अब हमें यह पता है कि A B सबसे चोटी साइड given है और C D जो है वो सबसे बड़ी साइड given है ठीक है तो इसको use करके अब हम इसको solve करते हैं कैसे मैं बताता हूँ अभी आपको So पहले हम यह triangle ले लेते हैं A B C So in triangle A B C अब इस triangle में A B side जो है वो छोटी साइड है किससे? B C से क्यों? यह क्या है? given कैसे given? कि A B सबसे चोटी साइड है सबसे चोटी साइड है तो B C से भी चोटी होगी इस side से भी चोटी होगी यह जो diagonal है इसका हमें कोई लेना देना नहीं है diagonal हमने सिरफ और सिरफ triangle बनाने के लिए लिया है compare हमें quadrilateral की sides को ही करना है तो इस triangle में ये जो दो sides और quadrilateral की उनका relationship हमें पता है कि AB इससे छोटी है अब इस angle को मालनों मैं बोल देता हूँ angle 1 और इसको मैं बोल देता हूँ angle 2 ठीक है अब AB के सामने कौन सा angle है angle 2 तो वो छोटा हो गया किससे BC के सामने वाला angle यानिकी angle 1 से ठीक है और इसको मैं बोल देता हूँ से number 1 ठीक है अब मैं ये वाली triangle ले लेता हूँ in triangle ADC अब मैं ये उपर वाली triangle ले लेता हूँ अब इस triangle में AD जो है वो छोटा है किससे CD से ये क्या है given ये भी कैसे given हमें पता है कि CD side जो है वो सबसे बड़ी side है तो CD अगर सबसे बड़ी है तो वो AD से भी बड़ी होगी ठीक है अब इस angle को मैं बोल देता हूँ angle 3 और इसको मैं बोल देता हूँ angle 4 अब AD के सामने इस triangle में AD के सामने कौन से angle है angle 4 वो किससे छोटा हो गया CD के सामने वाल angle तो वो क्या है angle 3 ठीक है इसको हम बोल देता है say number 2 now from 1 and 2 मेरे पास क्या आया angle 2 angle 1 से छोटा angle 4 angle 3 से छोटा है तो इसका मदलब angle 2 plus angle 4 ये किससे छोटा हो गया angle 1 plus angle 3 से right angle 2 angle 1 से छोटा angle 4 angle 3 से छोटा है तो इन दोनों का सम इन दोनों के सम से छोटा होगा ठीक है अब angle 2 plus angle 4 क्या है angle 2 plus angle 4 अगर अब देखो तो ये मेरा क्या है angle C तो ये होगा angle C तो ये किससे छोटा हो गया angle 1 plus angle 3 से तो angle 1 प्लस एंगल 3 वो क्या हो गया एंगल A और यही चीज हमें यहां प्रूव करनी थी कि एंगल A जो है वो एंगल C से बढ़ा है तो यह हमने यहां पर प्रूव कर दिया तो एक पार्ट मेरा यह प्रूव हो गया अब हम प्रूव करते हैं second part अब second part भी exactly same है अगर आप खुद solve कर सकते हो तो आप इस tutorial को यहीं छोड़ सकते हो otherwise मैं आपके लिए solve कर देता हूँ अब मुझे यह diagonal बनना है B और D में ठीक है तो यहां पर दो triangles बन गई और इस angle को मैं बोल देता हूँ तो angle 5, angle 6, angle 7 and angle 8 और अब हम पहले इस triangle को लेते हैं फिर इस triangle को लेंगे so in triangle BCD इस triangle में हमें यह पता है कि यह side सबसे बड़ी side है यह हमें given है तो CD किस से बड़ी हो गई? इस side से? BC से? तो यह BC से बड़ा हो गया इसका मतलब अब CD के सामने कौन सा angle है? अंगल 5 तो इसका मतलब angle 5 किस से बड़ा हो गया? BC के सामने जो angle है और वो कौन सा है? अंगल 6 इसको मैं बोल देता हूँ से number 1 अब दूसरी उपर वाली triangle ले लो in triangle ABD अब इस triangle में AB side सबसे चोटी है यह हमें पता है तो वो इससे चोटी हो गई as usual diagonal को हमें consider नहीं करना diagonal को आप छोड़ दो तो यह हो गया कि AD is bigger than AB यह भी हमें given है कि AB सबसे चोटी side है this implies AD के सामने AD के सामने angle 7 तो angle 7 किससे बढ़ा हो गया AB के सामने वाला angle और वो कौन सा है angle 8 ठीक है इसको बोल दो number 2 now again from 1 and 2 from 1 and 2 क्या है मेरे पास angle 5 plus angle 7 is bigger than angle 6 plus angle 8 इन दोनों का सम इन दोनों के सम से बढ़ा होगा AB अब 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 5 प्लस अब 7 किया है यह पूरा angle which is angle B is larger than angle 6 plus angle 8 और वो हो गया यह वाला angle और वो किया है angle D hence proved यह ही हमें प्रूव करना था so that's it from this tutorial keep watching METHEMARFIA कर The झाल झाल